ओर फिर आज में आपके बीच में हमने इससे पहले देखा मोवर यानि की कमर से नीचे उसके बाद कमर से उपर आपर आज में जम समय की दोनों का बिट सेक्षन हमारा जो होता है वो आपको बता रहा हूं कि किस तरह से आप पहुत पीजिया अगर आप मेरी पोसाओ देखोग कि आप क्या क्या कर सकते हैं इवन या अर्ली मॉर्निंग उठके अपने बेड़ पर भी कर सकते हैं यह सब एक्सरसाइज आपको वही बताता हूं कि किस तरह साफ मिट सेक्षन को अपना थोड़ा सा स्ट्रॉंग बना सकते हैं आप सब से पहले लेट जाएए लेटने के बाद और गुटना नीचे टच हो गया उसके बाद पर दूसरी तरफ को गये यह पहला हो गया साइट दोनों तरफ जाना है राइड लेट दोनों पैर ज्यान रहे कि जब नीचे जा रहे हैं तो जिस अगर मैं भी लेट की तरफ हूँ तो मेरा लेट आला पैर नीचे टच है और बिल्कुल लेट गे सीधे लेटने के बाद में आप घुटने मोड़कर पैर को उपर लेके आई और फिर नीचे इस वक्त पैर हवा में रहेंगे आपके और सीधे करना है अभी सीधे हो गया तो अगर नीचे देखेंगे मेरा हिप और मेरी अपर बोडी जमीन पर है और फ्लो अब अगर आप इसको साइड में अगर फोड़ा सा डिफिकल्टी लेवल बढ़ाएंगे और ट्विस्ट करेंगे इसको उपर की तरफ को अब हम उपर से उठते कि कि अब्डोमिन की भी पार्ट होता है मिट सेक्शन के अब्डोमिन को स्ट्रॉंग करने के लिए अब कुछ वान तू थ्री इस तरह से आप यह कर सकते हैं अपर बॉड़ी उठेगी लोवर यानिक आपका हिप नीचे रहेगा तो यह तीन एक्ससाइज हो गई इसके बाद में आपको मैं और एक बता रहा हूं आप दोनों हाथ साइड में कर लिजे और थोड़ा साइड जाना है आप आपको अभी इस वक्त पैर को टच करने की कोसिस की जैदर साइड राइट लेफ्ट राइट लेफ्ट यह हो गया आपको इसमें थोड़ा सब्सक्राइगा आपके अब्डोमिन पर अपना आपको बदा रहा हूं लास्ट एक्ससाइज कि आप और क्या कर सकते हैं आप यही इसमें तो कि अपना जाएट राइट पीछर मुपारिव जाएट पैट लेट राइट लेट लेटने के बाद में आपको जिस तरह से घुझन जासन करते हैं वही करना है को ऊपर आएट फिल नीचे जाएट इसमें ध्यान रहें कि आपकी थाई जमीन पर नहीं लगी रहें और आप अपर बोडी आपकी उपर को आए, उससे पोजिशन में आपके हाथ है और जब उपर आ रहे हैं तो यह वह सीधी हो जाएगी तो यह कुछ exercises है जो आपका mid section को strong करेंगी यह आप घर में भी कर सकते हैं और early morning उठके भी कर सकते हैं